नमस्कार, आज हमारे पास एक ऐसे पेशेंट है जिनकी तबीयत खराब होने के कारण उन्होंने काम धंधा सब छोड़ के घर पे बैठ गए थे। भूख ही नहीं लगती थी, भूख नहीं लगती थी तो ना काम होता था ना शरीर में एनर्जी लगती थी। और उन्होंने लगभग तीन चार साल बहुत सारे अलग अलग इलाज कराए, फिर भी उनकी भूख नहीं खुल रही थी। तो आज लगभग 20 दिन के अंदर जब उन्होंने पंचकर्म किया तो उनका कैसा फीडबैक है, चलिए देखते हैं। तो क्या नाम है आपका,
मेरा नाम शिवास पंजा,
कहाँ से हैं आप?
वेस्ट बंगाल से। मैं मुंबई में जॉब करता हूँ, यहाँ पे रहता हूँ, साकीनाका।
ठीक, आप मेरे पास आए थे 29 जनवरी 2024 को, है ना? और बोलिए किस तकलीफ़ के लिए आए थे आप, क्या होता था?
मेरा एक्चुअली पेट में ब्लोटिंग होता था, गैस, खाना हजम नहीं होता था, साइनाइस था, नाक बंद हो जाता था, म्यूकस आता था, खांसता था, रात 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 भर उठ के बहुत ज़्यादा खांसता था, मतलब कभी कभी तो सोने को नहीं मिलता था, ऐसा तकलीफ होता था।
थोड़ा जोर से बोलिए। हाँ, खांसी में सफ़ेद कफ निकलता था, पीला कफ
सफ़ेद वाला धागे जैसा निकलता था, लंबा लंबा धागे, सूखा भी आता था कभी कभी म्यूकस वाला, और कफ जो निकलता था पूरा धागे धागे जैसा म्यूकस एकदम।
या सूखी खांसी थी? हम्म
और कभी कभी तो नाक से पतला पानी, कभी जाड़ा पानी, कभी नाक बंद हो जाता था। बहुत सारा जगह पे दिखाया, कोई बताया एलर्जी का प्रॉब्लम है, कोई बताया साइनस का है,
कहाँ दिखाया था आपने?
बहुत जगह ऐसा, मतलब एलोपैथी में, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, ऐसा कोई जगह नहीं छोड़ा नहीं मैं।
हम्म
छः सात साल से परेशान था, बट यहाँ पे आके मैं इससे पहले पंचकर्मा भी किया था,
हम्म कहाँ किया था आपने पंचकर्म?
अंधेरी में किया था, अंधेरी हीरापन्ना मॉल में।
हाँ हाँ,
वहाँ पे बस्ती और ये नस्य कर्म किया था। नस्य में वहाँ पे ठीक हुआ था, नाक में जो दवा डालते, जो लंग्स का रेस्पिरेटरी सिस्टम का वहाँ पे ठीक हो गया था, लेकिन पेट का प्रॉब्लम ठीक नहीं हुआ था।
नशे मतलब नाक में जो दवा डालते हैं।
जैसे यहाँ पे अभी बस्ती लेने के बाद और वमन होने के बाद मुझे ऐसा फील होता है अंदर से खाना वाना नॉर्मल जैसा खा पा रहा हूँ। पहले
आपने सबसे पहला प्रॉब्लम बोला था इनडाइजेशन, उसमें क्या होता था एग्जैक्टली आपके साथ?
मैं खाना ऐसा लगता था पेट में ही पड़ा है, एक जगह पे पड़ा है, आगे जा ही नहीं रहे। और आ, बहुत टाइम बाद अगर आगे भी गया तो ऐसा लगता था कभी खाना एक जगह पे गांठ जैसा बन गया, फिर आगे सड़क नहीं रहे। पेट में दबाता था तो ऐसा लगता था उधर ही है, मतलब उधर ही खाना सब रुका है। ओ जैसे
अल्सर रोग जैसे एक वीडियो डाला था कि खाना अलसी जैसे पड़ा रहता है, वैसा कुछ?
हाँ, जैसे मतलब छोटे आंत में गया ऐसा लगता था वहाँ पे रुका है। तो मैं वो घर पे गर्म ठंडा सेकाई करता था, उससे थोड़ा रिलीफ मिला। मैं बहुत कुछ मतलब देख देख के ये नहीं वो नहीं, फिर मैं थोड़ा बहुत आयुर्वेदिक स्टडी भी करने लगा घर पे।
आ, इतना सब कुछ करने के बाद भी कुछ आराम नहीं मिल रहा था।
फिर आपने बोला था ब्लोटिंग और बर्पिंग होती, ढकार आती थी और पेट फूलता था, उसमें क्या होता था?
इसमें मतलब ऐसा तकलीफ होता था कभी कभी तो खाना ऊपर की ऊपर मतलब ढका रहता था ना, ऐसा लगता था कि थोड़ा भी खाया तो ऐसा लगता था कि नहीं मतलब आगे खाना जाएगा नहीं, इससे अच्छा कम खाओ तो आराम है। थोड़ा कम खाता था तो ठीक था, लेकिन उससे फिर शरीर कमज़ोर हो जाता था, शरीर में जान ही नहीं लगता था।
ठीक।
अभी पिछले दो तीन महीने से तो मैं काम पे ही नहीं जा पा रहा था, ऐसा शरीर का कंडीशन,
क्यों काम पे नहीं जा पा रहे थे?
मतलब मन ही नहीं कर रहा था कि काम करूँ ये। इसके लिए मैं ज्वेलरी, डायमंड ज्वेलरी में काम करता हूँ।
क्या काम करते हैं आप? तो क्या होता था मतलब कि आप काम पे नहीं जा पाते थे?
ये मेरा जॉब एक्चुअली सेंट्रल एसी के अंदर है वो तो,
एसी में बैठ के काम करना पड़ता है।
तो उसमें और ज़्यादा नाक बंद हो जाता था और ठंडी में जैसे ही जाता था और वायु बढ़ जाता था, फिर वो और गैस ब्लोटिंग और पूरा दिन भर ऐसा स्ट्रेट बैठना कुर्सी पे, तो और खाना हजम नहीं, ना चलने फिरना, शरीर का एक्टिविटी नहीं था, उस हिसाब से और तकलीफ ज़्यादा होता था। जैसे रात में सोता था खाना वाना खा के, सवेरे उठता पूरा पेट भरा रहता और नाक में पूरा म्यूकस भर जाता।
ठीक है। और आपने बोला था कि साइनस होता था, उसमें क्या क्या होता था प्रॉब्लम?
साइनस में एक्चुअली नाक पूरा बंद हो जाता, राइट वाला नोस्ट्रिल ज़्यादा करके बंद रहता था।
फिर आपने बोला था कि पेट में आपको गैस होके दर्द होता था और राइट चेस्ट के साइड में भी पेन होता था।
हाँ, कभी राइट पे, कभी लेफ्ट पे, कभी मतलब पीछे साइड बैक पेन, मतलब गैस जहाँ पे चढ़ता था ना वहाँ पे ही पेन होता था। वो सब मतलब अभी जैसे बमन हुआ ना नेक्स्ट डे से मैं, और स्मेल वगैरह भी नहीं आता था। जैसे घर पे खाना बनता था ना, उसका स्मेल क्या है क्या नहीं, परफ्यूम मारा उसका भी खुशबू नहीं आता था। तो जैसे बमन हुआ नेक्स्ट डे से वो चालू हो गया। इधर से बमन करके निकला ना, मैं स्टेशन पे गया, खुशबू आ रहा था भाजिया का।
आपने बोला था कफ आपको चार से पाँच बार आता था और प्यास नहीं लगती थी, उसमें क्या होता?
हाँ, प्यास तो बिल्कुल भी नहीं लगता था, मतलब मैं दिन भर में आधा लीटर पानी पीता था। अभी मैं
और सिर दर्द भी होता था आपको
हाँ एक दो बार हुआ था माइग्रेन जैसा, मल में इतना चिकनापन और पूरा पेन में चिपक जाता था।
और मल में चिकनापन था।
मैं सर का वो मल मल है तो काले वो वीडियो काफ़ी बार देखा, फिर उससे मैं धीरे धीरे डायरी में नोट करने लगा कि मेरा मल में प्रॉब्लम है कब।
कब देखा था वीडियो वो?
मैं एक्चुअली आपको सर छः सात महीने से फॉलो कर रहा हूँ। फिर धीरे धीरे मैं नोट करने लगा ये चीज़ मेरे अंदर कमी है, कब ज़्यादा बढ़ा है, बात ज़्यादा बढ़ा है। फिर धीरे धीरे मेरा अंदर कौन सा खाना चाहिए क्या नहीं, वो भी करते गया। फिर आगे देखा नहीं हो रहा है, तो मैं एक नरेश जी करके उनका वीडियो देखा था।
अभी वो आए हैं नेपाल से।
हाँ, जब उनका देखा मैंने कि ये भाई साहब ठीक हो सकता है, वेलूर घूम के इधर उधर घूम के, उन्होंने भी बीस साल से घुमा है।
तो मेरा भरोसा हुआ कि अगर हो सकता है तो यहाँ पे, नहीं तो फिर। और मैं इतना जगह घूम लिया, सच्ची बता दो अगर ये जगह पे मेरा कुछ अगर रिजल्ट नहीं आता, मैं आयुर्वेदिक से मतलब मेरा
आयुर्वेद से भरोसा उठ जाता।
भरोसा उठ जाता।
ठीक, तो इनकी सारी तकलीफ देख के हमने डायग्नोज, क्योंकि इनको डेंगू भी हुआ था, जॉन्डिस भी हुआ था, है ना?
हाँ, मेरा 2010 में हुआ था डेंगू, जॉन्डिस हुआ था 2013 में।
डेंगू 2010 में और जॉन्डिस 13 में हुआ था। और ये सारी उनकी हिस्ट्री थी। सूखी खांसी भी 2018 से उनको चालू हुई थी। हमने कफ और वात आइडेंटिफाई किया था, उनको 10-15 दिन दवाइयाँ दी थी। दवाइयों में अग्नि बढ़ाने वाली दवाइयाँ उनको ऐड की थी और थोड़ा सा कफ कम करने के लिए तालीसादी जैसी टाइप की औषधियाँ दी थी और उनको चित्रक, पंचकोल ऐसे कॉम्बिनेशंस दिए थे, अम्लवेतस जैसी दवाइयाँ। तो उनकी थोड़ा सा रिलीफ हुआ और उसके बाद हमने घी पिला के वमन किया था। कैसा था वमन का एक्सपीरियंस?
बामन का एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा, मतलब बामन का सर भी अच्छा है जो आसपास भाई है।
हम्म,
आ, मतलब यहाँ पे जो भी है स्टाफ और डॉक्टर, खास करके मसाज वाला थेरेपी भाई साहब अनिल भाई, वो भी बहुत अच्छा है। मतलब एकदम फ्रेंडली है पेशेंट से कैसा।
हम्म। वमन करते समय कैसे लग रहा था? क्या तक, कुछ तकलीफ, डर लग रहा था?
नहीं नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ ऐसा लगा नहीं कि जब होने के बाद थोड़ा पेट लेफ्ट लेफ्ट वाला साइड में थोड़ा हल्का सा दर्द हुआ तो सर ने बताया कि हाँ आप ठीक है।
तो वमन के बाद क्या है, कैसा लगा फिर अगले दिन से, क्या फील हो रहा था?
अगले दिन से तो मेरा जैसे स्मेल वगैरह आना चालू हुआ, मुझे लगा नहीं अभी थोड़ा ठीक है, बट थोड़ा वीकनेस लग रहा था क्योंकि वमन हो गया था। खाने पीने में थोड़ा स्ट्रिक्टली चार पाँच दिन फॉलो करना था। तीन दिन में फॉलो किया जैसे जैसे बताया। चौथा दिन से मुझे हल्का भूख लगने लगा तो मैं यहाँ पे फ़ोन करके बताया कि मैम ऐसा ऐसा है, तो फिर धीरे धीरे खाना चालू किया। पाँचवा दिन में नॉर्मल खाना खाया था, जैसे दाल चावल सब्जी। फिर छठा दिन से तो नॉर्मल इंसान जैसे खाता है, मैं नॉर्मली खा रहा हूँ, दाल चावल सब्जी सब कुछ, सब कुछ हजम हो रहा है।
सब हजम हो रहा है अभी? क्या क्या खा, और दिन में अभी कितनी बार खाते हो?
अभी दिन में तीन बार चार बार कोई ये नहीं है, जैसे भूख लगता है, सर ने बताया कि जैसे भूख लगे वैसा कुछ खा लेना, सब कुछ।
सब हजम होता है अच्छे से?
अभी तो मैं करीब बीस बाईस दिन से यहाँ पे ट्रीटमेंट में हूँ। मैं करीब तीन साल से नॉनवेज नहीं खाया था, अभी नॉनवेज चालू किया, अच्छे से हजम हो रहा है। अंडा मच्छी, अंडा भी अंडा भी चालू कर दिया।
नॉनवेज सब हजम, नॉन, अच्छा क्या क्या खाते हो?
पाँच मच्छी लिया था, कल संडे था, हम लोग बंगाली में मच्छी ज़्यादा चलते हैं, तो मेरा लड़का सभी बोला था कि मच्छी लेके आओ, मैं लाया तो मैं भी खाया।
बंगाली में मच्छी ज़्यादा खाते हैं ना। हाँ।
कुछ ऐसा लगा नहीं कि गैस है पेट में पड़ा है, एकदम नॉर्मल जैसे पहले होता था वैसा ही लगा। रात में भी खाया, कुछ नहीं।
इसके बाद बस्ती चालू की, अभी आज आपका सातवां दिन है, तो कैसा लगता है अभी बस्ती से?
बस्ती में बहुत आराम है, बहुत मतलब पेट का जो कड़कपन था वो गैस ये सब कम हो गया।
गैस वो सब?
और मतलब अभी पेट का जो दिक्कत था जो भी है मुझे लगता है इसमें मुझे साठ सत्तर टका आराम मिल गया, थोड़ा बहुत बचा है, सत्तर अस्सी टका आराम है, थोड़ा बहुत बचा है।
एनर्जी लेवल कैसा है?
एनर्जी पहले से काफ़ी आराम है।
भूख कैसी है?
भूख भी बहुत बहुत अच्छा।
अच्छे से हजम होता है? पेट साफ होता है?
पेट साफ दिन में एक ही बार जाता हूँ, सवेरे जैसे आँख खोलता है दो मिनट लगता नहीं है, तुरंत।
तुरंत मस्त पेट साफ दो मिनट में हो जाता है। नींद कैसी है?
नींद एकदम मस्त गहरा है, एकदम जैसे दस बजे सोता हूँ पाँच छः बजे उठता हूँ। थोड़ा हल्का सा खांसी का दिक्कत है,
वो अपन निकाल देंगे, बस्ती और औषधि ले लेके निकाल देंगे। यूरिन कैसा होता है? पेशाब,
ये सब भी नॉर्मल है। जैसे पसीना हाँ पहले नहीं आता था, बिल्कुल भी पसीना नहीं आता था।
पसीना आता है? ठीक, हाँ पसीना आता है।
जैसे वमन चालू किया उसके बाद धीरे धीरे पसीना आना चालू हो गया।
एनर्जी लेवल अच्छा है साहब?
अच्छा है,
दिमाग कैसा है अभी जो टेंशन था?
मैं अभी फ्री है।
ठीक है, अभी काम करने का मन करता है?
हाँ मन तो करता है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ थोड़ा और फ्री हो जाऊँ। ये इतना साल से जो झेला है तभी इतना फ्री हो गया। मैं सोच रहा हूँ एकदम से हंड्रेड टका फ्री हो जाओ, गाँव वाँव घूम के फिर उसके बाद चालू करूँ।
तो कैसा है एक्सपीरियंस ओवरऑल आयुर्वेद का?
मुझे तो इतना भरोसा हो गया। एक्चुअली मैं जो है ना भगवान पे बहुत विश्वास करता हूँ, भगवान विष्णु भगवान पे।
हम्म, विष्णु भगवान पे।
और मैं थोड़ा बहुत वेद का नॉलेज लेता हूँ YouTube से, पढ़ाई तो नहीं हूँ।
हम्म
जब मैं इतना सुना है कि आयुर्वेद अथर्ववेद से आया है, आयुर्वेद का जो नॉलेज नॉलेज है।
हम्म हम्म उपवेद है अथर्व। हम्म
और मैं राजीव दीक्षित का काफ़ी फ़ैन हूँ 2009 से, तो मैं इनका भी सर का भी वीडियो देखा उन उनके बारे में ये करते हुए, तभी मैं थोड़ा छः महीने से ये कर रहा था, तो मुझे लगा नहीं अगर हो सकता है यहाँ पे, नहीं तो फिर आगे मैं कुछ ना कुछ अलग सोचूंगा।
हम्म हम्म।
जब मुझे बीस दिन में रिलीफ मिला है, मैं तो आगे भी कोई पेशेंट है उनको यही सलाह दूंगा, अगर तकलीफ होएगा ज़्यादा है तो यहाँ पे आके इलाज करो।
ठीक है, तो चलो आपने वमन किया, बस्ती किया और फाइनली आप अपनी बॉडी इंजॉय कर पा रहे हो, है ना?
बहुत अच्छा।
खाना पीना सोना सब अच्छे से हजम हो रहा है, ताकत फील होती है शरीर में?
हाँ पहले से बहुत अच्छा।
गुड। तो ये हैं श्रीवास पंजा जी और इन्होंने लगभग 29 जनवरी को ट्रीटमेंट चालू किया था। इनको 15 दिन हमने दवा दी थी, इसके बाद वमन कराया था और वमन के बाद 5 दिन रेस्ट दे के आज उनके बस्ती का 7वां दिन है। कुछ दिन, एक दिन कल और बस्ती है, फिर घर पे इनको छोटी बस्ती करने दे देंगे और 3-4 महीने में ये मस्त एकदम अच्छे हो जाएंगे। अभी भी वो खाना पीना चीकू वीकू सब हजम होता है, सब नॉनवेज चीकू भी सब हजम होता है।
सब सब ची चीकू आज सवेरे लिया था, चीकू लिया था और ये लिया था आ, अनार, एक चीकू और एक अनार, और नहीं तीन चीकू लिया था, एक अनार।
चलो तीन चीकू। रोटी कितनी खा पाते हो?
रोटी अभी चार पाँच जितना खा लूँ।
4-5 रोटी हजम होता है। ठीक
चावल तो मतलब पहले जैसा नॉर्मल इंसान खाता था, हम लोग में बंगाली में चावल और मच्छी ये सब ज़्यादा चलता है।
चावल मच्छी।
हाँ तो चावल तो पहले जैसा नॉर्मल इंसान खाता है वैसे ही खा रहा हूँ अभी, कुछ दिक्कत नहीं है।
गुड। सो फाइनली अच्छा है आप इंजॉय कर पा रहे हो। और आयुर्वेद को लेके आपकी फैमिली में थोड़ा सा डाउट था, तो क्या बोलना चाहोगे अभी आयुर्वेद एक्सपीरियंस लेने के बाद?
मेरा फैमिली में एक्चुअली आयुर्वेद में भरोसा इसके लिए नहीं है, मैं क्योंकि काफ़ी दिन से आयुर्वेद कर रहा हूँ और एलोपैथी में भी मैं किया, ऐसा नहीं एलोपैथी में नहीं किया, एलोपैथी में भी मैं साल डेढ़ साल दवा किया, काफ़ी अच्छे जगह पे भी गया, मतलब ऐसा ऐसा जगह पे गया, कंसल्ट फीस दो हज़ार ढाई हज़ार था, तो दो ढाई वहाँ पे भी जाके आया, कुछ रिजल्ट नहीं मिला।
कंसल्टिंग दो ढाई हजार वाले डॉक्टर।
लेवलाइजेशन कराता था, मतलब म्यूकस भरता था ना, उस वजह से वहाँ पे भी कुछ रिजल्ट नहीं मिला। फिर आ, मैं उसके बाद होम्योपैथी में भी किया, उसमें भी रिजल्ट नहीं मिला। फिर एलोपैथी में छोड़ के, होम्योपैथी छोड़ के आयुर्वेदिक करना चालू किया, तो इसमें भी काफ़ी जगह घूम लिया था। करीब मैं 2020 से आयुर्वेदिक कर रहा हूँ, तो इस वजह से उन लोग को भी विश्वास नहीं हो रहा था कि एलोपैथी क्या दवाई, घास फूस ये वो जड़ी बटका। तो और ख़ास करके मेरा गांव साइड जो है ना, आयुर्वेदिक वेस्ट बंगाल कोलाघाट करके है, तो वहाँ पे आयुर्वेदिक का उतना ये नहीं है, छोटा मोटा रहेंगे जो भी है, इतना मतलब सर की जैसा इतना ये नहीं है, तो वो हिसाब से आयुर्वेदिक में उतना विश्वास नहीं है।
कहाँ पे आपका गांव?
थोड़ी बहुत दवा देते रहेंगे वैद्यनाथ ये सब कंपनी का, लेकिन दवा ख़राब नहीं है। जब डॉक्टर का एक्सपीरियंस नहीं है तो फिर दवा क्या थी। तो मेरा हिसाब से मुझे जो इतना चार साल में लगा, दवा सही रहता है, बट डॉक्टर का एक्सपीरियंस सबसे ज़्यादा होना चाहिए, पेशेंट को कैसे करना है। मुझे ऐसा, क्योंकि मैं चार पाँच साल से घूम रहा हूँ आयुर्वेदिक में, मुझे ऐसा फील्ड हुआ और मैं काफ़ी अच्छा जगह पे भी घूम के आया आयुर्वेदिक में, तो वहाँ पे भी ठीक नहीं हुआ, तो यहाँ पे आके ठीक हुआ। मुझे लगता है कि नहीं, ये मुझे इतना लगता है कि डॉक्टर का एक्सपीरियंस होना चाहिए पेशेंट के ऊपर, कैसा है क्या नहीं, वो हिसाब से कि दवाई तो सभी अच्छा है, पेशेंट को कौन सा दवा चाहिए वो सबसे मेन चीज़ है।
चलेगा। तो ये था इनका आयुर्वेद का एक्सपीरियंस और अच्छा है कि आपको आयुर्वेद से अच्छा खासा आराम मिला है। तो आयुर्वेद से क्योंकि कई सारे लोगों को आयुर्वेद को लेके बहुत सारे डाउट्स रहते हैं, क्योंकि उन्होंने लाइफ में कभी किया है नहीं, स्पेशली पंचकर्म जैसी चिकित्सा, तो उनको सोचते हैं कि बाप रे ये क्या करा रहे हैं, उल्टी करा रहे हैं, क्या हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। तो ये सामने पेशेंट्स हैं जिनको अगर प्योर अच्छा जो शास्त्रों में आयुर्वेद लिखा है, step by step proper Ayurveda follow किया जाए तो इतने मैजिकल रिजल्ट्स केवल एक महीने के अंदर ही मिल जाते हैं। तो ये थे श्रीवास जी, और ऐसे एक और नेक्स्ट हम फीडबैक आपके लिए लाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।